जय माता रानी दोस्तों, neeta vikram चैनल में आपका स्वागत है। आज है 24 जुलाई 2021 की तारीख, आषाढ़ शुक्ल पक्ष पूर्णमासी। इस दिन को गुरु पूर्णमासी के नाम से भी मनाया जाता है। आप सभी को गुरु पूर्णमासी पर्व की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज इस वीडियो में आपको बहुत ही छोटे-छोटे ऐसे उपाय मैं बताने वाली हूँ जिनके करने मात्र से आपके जीवन में यदि कोई कष्ट संकट चल रहा है तो वो शीघ्र दूर हो जाएगा। दोस्तों, जिसके जीवन में गुरु होता है उसके जीवन में कभी अंधकार नहीं होता। सबसे पहले गुरु को नमन ज़रूर करिए। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेवो महेश्वरा, गुरु साक्षात परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अपने जीवन में एक आदत बनाइए सुबह जल्दी उठने की। सुबह जल्दी उठ के अपने नियमित कार्यों को करके आप सुबह के समय मंत्र जाप ज़रूर करें। यदि आप किसी भी प्रकार की बाधा से अपने जीवन में दुख पा रहे हैं तो सुबह के समय उठ के माँ गायत्री का जप नियमित तौर पे करने से आपके जीवन के बड़े-बड़े कष्ट दूर होने लगते हैं। गायत्री मंत्र का जप सभी लोग कर सकते हैं। इससे आपके घर में यदि कोई परेशानी, नेगेटिविटी है तो वो दूर होने लगती है। दोस्तों, यदि आपने अपने लिए कोई गुरु बनाए हैं तो भले ही वो गुरु आपसे कितने ही दूर क्यों न हो, परंतु केवल उनका स्मरण करने मात्र से आप उन्हें अपना नमन भेज सकते हैं। तो आज के दिन पे आपको अपने गुरु को याद ज़रूर करना चाहिए। यदि संभव हो तो उनसे फ़ोन पे बात करें, उनके पास जाएं, उन्हें कोई भेंट उपहार ज़रूर दें। दोस्तों, जिसके कोई गुरु नहीं होते, जिसने आज तक कभी गुरु का सानिध्य प्राप्त नहीं करा है, उनके लिए परब्रह्म श्री हरि विष्णु गुरु हैं। उन्हें इस दिन पे मंदिर ज़रूर जाना चाहिए। यदि आपने अभी तक गुरु नहीं बनाए हैं तो आपको मंदिर जाके भगवान का पूजन अर्चन करना चाहिए। जैसे कि आज से सावन का महीना भी शुरू हो रहा है तो आप शिव जी पे बेलपत्र और जल इत्यादि ज़रूर अर्पित करें। यदि आप विष्णु मंदिर में जा रहे हैं तो वहाँ पीले रंग की मिठाई, भोजन, वस्त्र इत्यादि लेके जाएं और मंदिर में चढ़ाएं। आज के दिन मंदिर में खीर बना के ले जाना और इस खीर के प्रसाद को सभी लोगों को बांटना और मंदिर के पुजारी को देना अति उत्तम बताया गया है। ऐसा करने से देवी लक्ष्मी आपके घर प्रसन्न होती हैं और आपकी हर इच्छा पूरी करने लगती हैं।
आज के दिन आपको अपने घर में शुद्धि ज़रूर करनी चाहिए, जिससे माँ लक्ष्मी आपके घर में पधारें और आपके घर के सभी प्रकार के रोग शोक संकटों को दूर कर दें। आज दोस्तों गुरु पूर्णमासी का दिन है। आज के दिन आपको अहिंसा और त्याग की भावना से ओतप्रोत होके शुभ कार्यों को करना चाहिए, दान दक्षिणा देनी चाहिए, जिससे कि माँ लक्ष्मी आपके घर के भंडार भर दें और आपके जीवन के सभी कष्टों को दूर कर दें। गुरु पूर्णमासी के दिन पे आप सभी अपने गुरु से मिलने जा सकते हैं और उनके लिए कोई ना कोई भेंट उपहार अवश्य भेज सकते हैं। आप जितना भी दान पुण्य करते हैं उसी हिसाब से आपके जीवन में आपके करे हुए कर्मों के फल आपको प्राप्त होने लगते हैं। आप यदि ईश्वर में सच्ची भक्ति भावना रख के केवल पाँच दस रुपए का भी दान करते हैं तो आपके जीवन के बड़े-बड़े कष्ट दूर होने लगते हैं। इसके विपरीत यदि आप हमेशा कंजूसी करते हैं और बिल्कुल भी दान पुण्य नहीं देते हैं तो आप नाना प्रकार के कष्टों को पाते रहते हैं। इसलिए पूर्णमासी के दिन आपको यत्न करते हुए कुछ ना कुछ दान पुण्य ज़रूर करना चाहिए। इससे आपको भगवान की कृपा और उनका आशीर्वाद अवश्य प्राप्त होगा। यदि अभी तक आपने जाप की माला नहीं खरीदी है तो गुरु पूर्णमासी के दिन पे ये माला खरीद के आपको भगवान के सामने इसे रख के नियमित जाप करने की आदत ज़रूर डालनी चाहिए। हिंदू सनातन धर्म में जप तप को बहुत ही श्रेष्ठ बताया गया है। जो स्त्री अथवा पुरुष प्रतिदिन जप करते हैं उनके जीवन में पुण्य का संचय होना शुरू हो जाता है और जीवन के बड़े-बड़े कष्ट दूर होने लगते हैं। गुरु पूर्णमासी के दिन पे आपको एक छोटा सा कार्य भी ज़रूर करना चाहिए। यदि घर के आसपास कहीं पीपल का पेड़ हो तो उस पेड़ के पास जाके थोड़ा मीठा जल चढ़ाना चाहिए या फिर थोड़ी सी शक्कर खांड आटे में मिला के ले जाना चाहिए और उसे पीपल के जड़ के आसपास डाल देना चाहिए। इससे आपको चींटियों से भी अधिक मदद मिलेगी, क्योंकि ये जो भोजन आप वहाँ पे डालेंगे इससे चींटियाँ अपने घर में ले जाएंगी और भोजन को ग्रहण करेंगी। ऐसा करने से आपके जॉब में यदि कोई परेशानी आ रही है, आपके कार्यस्थल पे आपके साथ कोई अच्छा व्यवहार नहीं करता है या आपके कार्यस्थल पे किसी भी प्रकार की परेशानी होगी तो वो दूर होने लगेगी। साथ ही साथ पीपल के वृक्ष के पास में शुद्ध देसी घी का अथवा तिल के तेल का अथवा कड़वे तेल का भी दिया आप जला के आ सकते हैं।
वैसे माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए तिल के तेल का दीपक जलाना चाहिए। यदि आप चाहते हैं आपके शत्रुओं का श्रवण हो और जीवन में शत्रुओं से संबंधित दुख परेशानियाँ दूर होने लगें तो आप कड़वे तेल का दीपक भी जला सकते हैं। माँ लक्ष्मी अपने भक्तों पे तब प्रसन्न होती हैं जब वो श्री हरि विष्णु की भक्ति करते हैं। वैसे भी दोस्तों, चातुर्मास प्रारंभ हो गया है और मैंने आपको बताया था, इन चार महीनों में यदि आप प्रतिदिन पुरुष सूक्त का पाठ करते हैं तो आपको अच्छी बुद्धि की प्राप्ति होती है और जीवन के कष्ट दूर होने लगते हैं। तो आपको आज से शुरू करके चातुर्मास में पुरुष सूक्त का पाठ प्रतिदिन करना चाहिए। साथ ही साथ आपको स्नान करते समय हर हर गंगे, हर हर यमुने इत्यादि इस प्रकार की नदियों का स्मरण ज़रूर करना चाहिए। इस प्रकार नदियों का स्मरण करके आप यदि स्नान करते हैं तो आपके जीवन में शुद्धि की आपको प्राप्ति होती है और आपकी आध्यात्मिक उन्नति भी होती है। घर के हर प्रकार के रोग शोक कष्ट दूर होने लगते हैं जब आप सच्चे हृदय से प्रभु स्मरण करते हुए अपने जीवन को व्यतीत करते हैं। ये चार मास भगवान श्री हरि विष्णु क्षीर सागर में जाके शयन करते हैं और इन चार मास में किए हुए शुभ कार्यों के फल आपको शीघ्र अतिशीघ्र प्राप्त होने लगते हैं। बस आपको पूरी श्रद्धा और भक्ति के साथ श्री हरि विष्णु को याद करते हुए ये छोटे-छोटे से उपाय ज़रूर कर लेने चाहिए। श्री हरि विष्णु की भक्ति और कृपा प्राप्त करने के लिए इन चार महीने में आप श्री हरि विष्णु के नाम का जाप कर सकते हैं। ओम नमो नारायणाय या ओम नमो भगवते वासुदेवाय, इन मंत्रों का जाप करने से भी आपके कष्ट दूर होने लगते हैं। वैसे दोस्तों, आपको एक बहुत ही राज की बात अब मैं बताने जा रही हूँ। यदि आपके जीवन में आपका कोई गुरु होता है तो उनके द्वारा बताए हुए मार्ग का अनुसरण करने मात्र से आपके जीवन के कष्ट दूर हो जाते हैं। परंतु यदि अभी तक आपने गुरु नहीं बनाया है तो आपको प्रतिदिन मंदिर जाने की आदत ज़रूर डालनी चाहिए। ऐसा करने से आपके आसपास का वातावरण शुद्ध होता है और जीवन के कष्ट दूर होने लगते हैं। साथ ही साथ आपको अपने पितरों को भी प्रसन्न रखना चाहिए, क्योंकि जिन लोगों के जीवन में कष्ट होते हैं उनके कष्टों को उनके पितृ हर लेते हैं। इसके लिए पितरों के निमित्त आप जल दे सकते हैं या अमावस्या की तिथि जो आज से पंद्रह दिन बाद आएगी, उस तिथि पे भी खीर बना के मंदिर में ले जाकर इसे ब्राह्मण को देने मात्र से आपके जीवन के बड़े बड़े कष्ट बड़े बड़े दुख दूर होने लगते हैं। इस प्रकार से आपके गुरु आपके जीवन में आपके हर कार्य को पूरा करने में सहायक होते हैं और आपके जीवन की बड़ी बड़ी दुख तकलीफ़ों को दूर करने में भी सहायक होते हैं। गुरु पूर्णमासी के इस अवसर पे ये छोटे छोटे उपाय करने मात्र से आपके जीवन की सभी परेशानियां दूर होने लगेंगी और जीवन में सुख सौभाग्य अवश्य बढ़ने लगेगा। आप भी अपने गुरु के नाम का जयकारा अवश्य लगाएं और कमेंट सेक्शन में जय माता रानी ज़रूर लिखें। आज की जानकारी यदि पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और परिवार मित्रों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। अगला वीडियो लेके आपसे शीघ्र ही मिलूंगी। जय माता रानी।